तुम्हारी हालत देखने जैसे है पत्थर के सरवाले मैं डाइमंड हेड हूँ तुम मेरी बात करते हो कभी अपना नया रूप आईने में देखा है मुझे शैतान बनाने के लिए मैं तुम से बदला लूँगा तुम पहले से ही शैतान थे केविन अब बाहर से भी बचसूरत बन गए हो जितनी चाहूँ इंसल्ट कर लो मैं अब भी तुमसे दस कुना बहतर हूँ मेरे पास तुम्हारी सारी शक्तिया है और मेरी भी मैं हूँ कैविन लैले बात अफसोस उन में से हरी की ताकत सिर्फ मेरे दसवे हिस्से जितनी है यह वो गविन सही कहती है यह चीज बहुत कंभी है थाँ खुण ़ढ कभी फस फसे बहुत क्वारी थू़ बन Еचर भी मैं सहूअ बहुत क्याम क्या हुआ? मैं कहां हूँ? बेश है हमारा नया चैलेंजर प्लानेट अर्थ से चैलेंजर? जरा आराम से तुम नाराज लगते हो आराम से तुम अर्थ सकैलेंजर प्नाराज फ्लाराज इस्ता जर्थ स्वारण जर्थ सिर्थ आराम से अर्थ स्वाह्त्व आराम अर्थ अब्दों अच्छा करनेंजर अदेश्व से इस वाले में जोश है तुम मुझे लड़ना चाहते हो तुम जिसे किरों को मैं यू मसल देता हूँ तुमें और खोड़ा चाहिए उससे वाला ताकतवर बेरहम एक असली ग्लाडियेटर की तरह देखो मेरे दोस्त मैं लड़ना नहीं चाहता एक इंसान अकलमंद और भेड का दिल जीतने वाला मुझे दोनों से बहुत फायदा होगा तुम यहां आखिर तुमने मुझे इस अचीब सी जगा क्यों भेजा इसके लिए मैं दिम्मेदार नहीं हूँ तुमने नहीं किया तो फेर किसमें बहुत हुआ, मैं अब और बरदाश्ट नहीं कर सकता हे, हाथ दाओ हम कहा है मैंने पूछाई क्यों, हमें यहां से बाहर निकलने करास्ता डूढना ही होगा अब यही तुम्हारा घर है, भागना नामुम्किन है हम सब को हमारी दुनियाओं से चीन कर लाया गया है हमें इस गैलेक्सी के मज़े के लिए जान हथेली पर रखके लड़ना पड़ता है यह सब कुभारी कलती है इसमें भला मेरी क्या कलती है मता नहीं, बस कलती है लूंच टाइम ओ गोश, इसे देखकर तो जैसे मेरी भूख ही मर गई टेखनोग अपना हिस्सा मांग ले, इससे पहले खा लो टेखनोग कौन है यहां का चैंपियन अकलमंदी इसी में है कि उसकी हिजजद करो वाउ, इतनी बेजजद्धी तुम इसकी ये बत्तमीजी बरदास्ट कर लोगे देखो, मैं तुम्हारी बस, बहुत हुआ, तुम लड़ना चाहते हो, तो अपनी साइस वाले किसी से लड़कर देखो ये इनसान मुझे हैरान कर रहे हैं, उन्हें मेरे पास लेया मैं हूँ स्लिक स्विट मॉंग, ये है मेगा क्रूजर इस जहाज की हर चीज मेरी है, और तुम भी मेरा कोई मालिक नहीं है, स्लिक मतमाज मैं बोलूँगा, तुम सुनोगे ये आँखे इस जहाज की हर चीज देखती हैं, और ये हाथ इस जहाज की हर चीज कंट्रोल करते हैं और मैंने तै किया है कि तुम्हारी ये रिष्टेदारी तुम्हें फाइटिंग रेंग में एक दिलजस्प जोडी बनाएगी जोडी, नहीं, मैं इस लूजर से चिपका नहीं रह सकता तुम्हें तो मेरे मू की बाथ ही छीली, नमूने अब तुम्हारी किसमत जुड़ गई है, अगर तुम्हें से एक मर गया, तो इन जंजीरों की वज़़े से दूसरा भी मरेगा तुम्हारा अगला अपोनेंट इंतजार कर रहा है यहां सिर्फ एक ही ज्रेंपियन रह सकता है, वो हूँ मैं बहुत बढ़िया पेवगूफ अब चुप भी रहो कैफ, अब यह हम दोनों की प्राब्लम है अब यह छुप कूरा मुझे और मुझे और मुश्किल में डालेगा, पर ज़्यादा देर के लिए नहीं याद है उसने कहा था, अब हमारी किस्मत जुड़ गई है, यह बस दो मिनट पहले की बात है आएप एफ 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 Has! Oh man! Oh man! I'm sorry! To me één तर्दूँआ? Jaaaaaaaaaaad! कि यह तुमने जानमूच कर किया बिलकुल तुम मेरे बस नहीं हो समझे है अगर हमें जिन्दा रहना है तो हमें मिल कर काम करना होगा मैं क्यूं तुम्हारे साथ काम करूंगा तुम बेकार हो इस बेवकूफ को मैं अकेले संभालूगा तुम कुछ कह रहे थे मैं समझ किया स्टिंग फ्लाय के लिक्विड और हीट ब्लास के फायर बॉल्स को मिक्स करो किसलिए करो तो सही पता चल जाएगा अगर तुमने अपने पावस कॉम्बिनेशन में इस्तिमाल किया तो तुम्हारी ताकत बहुत बढ़ेगी मिसाल के लिए एक्सेलारेट की स्पीड प्लस फोराम्स की ताकट प्लस डाइमंड हिट की मजबूती इक्वल्स एक भारी बरकम गूसा पेश है हमारे नए चैंपियन्स ओ ये बिल्कुल सही मैं हूँ इनर तुम कितने घटिया हूँ अब उसे खत्म करो जरूर केविन नहीं बहुत हुआ अब लड़ाय का वक्त है फिर से लुको रहें रहें कितनी नई बात है एक गैलेक्टिक हाइपर जम्प की तयारी करो मुझे कुछ नए ग्लाडियेटर्स चाहिए जो हमारे चैंपियन्स के काबिल हूँ अच्छा है अब हमें कम से कम यहां तो इज़त मिलेगी उससे जिन्दा रखने के लिए थैंक्स बुद्धूराम तुमने मुझे हराया फिर मेरी जान बचाई अब तुम मेरे मालिक हो मुझे तुमारा मालिक नहीं बनना है मैं बस प्रित्वी पर लौटना चाहता हूँ अगर तुम अपना पट्टा खोलकर भाग भी गए तो भी यह जहास जल्दी एक नहीं गैलेक्सी में जाएगा पर उन गार्ड्स के कॉलर कंट्रोल तक पहुचने का कोई तरीका जरूर होगा हम साब ने कोशिश की पर हम उन्हें ओवर्टेट नहीं कर सके शायदा खेले नहीं पर अगर हम सब मिलकर काम करें तो मैं और बरदाश्ट नहीं कर सकता मुझे जाज से उतरना है नवी रोको उसे वह बेकाबू हो गया है शॉक कॉलर्स बेकार हो गए इसके लिए चाहिए बस एक शॉट सकित और ये छोटो ग्रे में तर इतनी डिंगे मत मारो छोटे मिया ये काम तो एक बंदर भी कर सकता था तो किया क्यों नहीं तुमने अधादे चलो अभी अभी तो मज़ा आने लगा था इसकेप पॉड्स के कंट्रोल यहीं कहीं होंगे उस लिक्स ने तो कहा था वो यहीं से इस जहास की हर चीज कंट्रोल करता है ये बात पूरी तरह सही नहीं है मैंने कहा था ये हाथ इस जहास की हर चीज कंट्रोल करते है उन्हें भी और उन्हें अपने दुश्मनों को खत्म करने में कोई अतराज नहीं है ना कि तुम्हारी तरह मैंने कहा था ये आँखें सब कुछ देखती हैं और अब सब लोग देखेंगे मगर शुरुवात में तुम लोग नहीं मरोगे ये मरेंगे अकर हमें हार नहीं है तो क्यों ना हम लड़ कर हारे कमाल की जोड़ी है हमारी मुझसे गले लगोगे तो पिछब जाओगे इसके बारे में क्या थाल है आराम से हमें एसके पोर्स रिलिस करने के लिए इसकी ज़रूरत है अब मैं तुम्हारी बात महीं सुनूंगा ये शो का हिस्सा नहीं है मेरा हुक्म है कि तुम रुको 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 एक मिनिट समझ गया केविट रुको क्या मैंने कहा रुको ये तुमने कैसे ये सिर्फ कंच्रोल कंसोल अपरेट नहीं करता ये खुद कंच्रोल कंसोल है और अब मैं इस जहाद की हर चीज कंच्रोल करता हूँ वेल तुम्हारे लिए अच्छा है बद मुझे तुमसे छुका ना मिल गया यही काफी है इंटर गैलेक्टिक हाइपर जंप लॉंच हो रहा है यह मैंने नहीं किया और मैं इसे रोक भी नहीं पा रहा है तुम्हारा मुझ पर उतना कंट्रोल नहीं है जितना तुमने सोचा था जल्दें हमें एसकेप पॉट्स तक बहुचना होगा वरना हम दूसरी गैलक्सी में पहुच जाएंगे मदद का एक हाथ बढ़ाओ या छेट तुमसर एसकेप पॉट्स लेकर अपने प्लैनेट्स में वापस लोट जाओ और तुम भी नहीं मेरी जिन्दगी तुम्हारी है और मैं उसे वापस दे रहा हूँ अब जाओ ओ नो ये भी अभी होना था नन्य पेकार इंसान श्लिक्स विद्माम को कोई कंट्रोल नहीं कर सकता कोई नहीं केविन तुमने मेरी जान बचाई बिलकुल आखेल इन बाकी लूजर्स को बचाने में मैंने अपना टाइम क्यों बेच किया क्योंकि मैं खुद तुम्हे सबक सिखाना चाहता हूँ तुम्हारी मदद करने के लिए तुम्हारा चंचा टेक्टॉर गयान आई है और मेरे पावर्स कंबाइड करने की सला के लिए थैंक्स कम आन प्लीज काम करो बस एक बार एक और एलियन को बुलाने की तकलीफ मत उठाओ मैं तुम्हारे सारे पावस बहुत अच्छी तरह जाग चुका हूँ अच्छा पर शायद तुम अब तक टैनन बोल्ट से नहीं मिले हो एक गेम खेले इसका नाम है डॉजबाइड कुम अनुद थाओ नहीं मुझे लगा तुम चले गए मैंने कहा ना मेरी जिन्दगी अब तुम्हारी है अब इसा परावर हुआ तो तुमने मुझे चंचा कहा था एंटरकेलेक्टिक हाइपर जंप लाउट हो रहा है बेंड क्या तुम ठीक हो हमने तुम्हें हर जगे तलाश किया कहा थे तुम लंबी कहानी है तुम ठीक हो हाँ ठीक हूँ और केविन का क्या हुआ उसे खेलने के लिए नया साथी मिल गया